बैंकों का हजारो करोड रुपे लेकर फरार बिजनसमैन विजय माल्या को ब्रिटेन से भारत लाने के लिए मोधी सरकार पूरी कोशिश में जुटी है हाली में ब्रिटेन में हुई सुनवाई के दौरान वहां की कोट ने मुंबई की आर्थर रोड जेल की बैरक नमबर 12 का तीन हफ़ते में वीडियो भी मांगा है जिससे साफ है कि जल्धी ब्रिटेन माल्या को भारत के हवाले करने वाला है अगर ऐसा होता है तो पिछले 26 सालों में विजय माल्या पहला ऐसा शक्स होगा जिसे ब्रिटेन से प्रत्यरपण के तहट लाया जाएगा माल्या ही नहीं ऐसे कई आरोपी हैं जो भारत में गुनाह कर ब्रिटेन की शरण में पहुँच गए हैं जिने भारत नहीं लाया जा सका आरोपी टाइगर हनीव भी ब्रिटेन की शरण में हैं उस पर 1993 में गुजराद बम धमाके का आरोप है दो बम धमाकों में दाउद के गुरगे टाइगर हनीव का हाथ था जिसमें एक बच्ची की मौत हो गई थी मशूर गायक गुलशनकुमार की हत्या का आरोपी नदीम सैफी भी ब्रिटेन में ही है 1997 में T-Series के माले गुलशनकुमार की हत्या के बाद नदीम सैफी ब्रिटेन भागया था जिसे सौपने के लिए ब्रिटेन तयार नहीं हुआ एक और भगोडा रवी शंकरन भी ब्रिटेन में जाकर छुपा है उस पर साल 2005 में नेवी वारूम से जानकारी लीग करने का आरोप है भारतिय वायुसेना के खूफिय अधिकारियों को इसके पास से पेंडराइव मिली थी जिसमें भारत की समुद्री तैयारियों से जुड़ी जानकारी थी भारत में T20 क्रिकेट की शुरुवात करने वाला ललित मोदी भी भाग कर ब्रिटेन में छुपा हुआ है ललित मोदी पर विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम यानि फेमा समेथ कई कानून के तहट वित्तिय अनियमितता का आरोप है इसे भी ब्रिटेन ने सौपने से इनकार कर दिया है एनमिफ न्यूस की रपोर्ट